तो जब मैंने कम्युनिटी पोस्ट किया तो सभी लोगों ने मुझे सजेशन दिया एक अच्छी सीरीज़ के साथ एक दिन में एक से ज़्यादा एपिसोड डालूं, तो अब से दो एपिसोड आएंगे दिन में। और सीरीज़ की बात करें तो ये सीरीज़ जाओफान यानी demon Emperor जैसी होने वाली है। और अगर तुम लोगों को वीडियो को लाइक करना है तो अभी कर देना, क्योंकि एपिसोड में खो जाने के बाद तुम वीडियो को लाइक नहीं करते हो। बाकी बढ़ते हैं एपिसोड की तरफ। एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें हमारे मेन कैरेक्टर को दिखाया जाता है जिसका नाम फैंग युआन होता है और उसे मारने के लिए उसके सेक्ट के लोग उसके पीछे पड़े होते हैं और उससे कहते हैं, ओल्ड डीमन, तुमने 300 साल पहले हमारे सेक्ट की प्योरिटी को खत्म कर दिया, आज तुम मरने की भीख मांगोगे। ओल्ड डीमन फैंग युआन, तुम्हारे पाप का घड़ा भर चुका है, तुमने अपने चिंक्यू Cicada की कल्टीवेशन करने के लिए अनगिनत लोगों को मारा है। फैंग युआन कहता है, तो तुम मुझे यहाँ पर जस्टिस के नाम पर मारने के लिए आए हो ताकि तुम मुझे मारकर मेरे ट्रेजर को मुझसे छीन सको। लेकिन सभी लोग उसे झुकने के लिए कहते हैं। और हमारा फैंग युआन एक पोएट भी होता है जो सनसेट को देखते हुए अपनी पोएम को कहता है, जिसके बाद वो उन सभी से कहता है, चिंकू Cicada एक ऐसा गु है जो टाइम को रिवर्स कर सकता है, अब ये तुम लोगों के पास आ सकता है क्योंकि वैसे भी मैं मरने वाला हूँ। ये कहकर वो उस Cicada को उनकी तरफ फेंकता है, लेकिन तभी उस Cicada में एक धमाका होता है जिससे उसके आसपास के सभी लोग मारे जाते हैं। तभी एक ओल्ड मैन कहता है जो शायद उस सेक्ट का एल्डर है, वो एल्डर सभी से चिल्लाते हुए कहता है, बेवकूफो, वो Cicada नकली है, वो मरते वक्त भी हमारे खिलाफ साजिशें रच रहा है, सब लोग इसे मारने के लिए इसके ऊपर एक साथ हमला करो। तभी फैंग युआन जोर से हंसने लगता है और कहता है, मैं फैंग युआन, मुझे कोई पछतावा नहीं है डीमन पाथ पे चलने का, मैं जानता था कि आखिर में यही होगा, समय आ चुका है चिंक्यू Cicada का यूज करने का। ये सुनकर वो सभी लोग डर जाते हैं और चिल्लाते हुए कहते हैं, वो अपने Cicada का यूज करने वाला है तो जल्दी करो और उसे रोको। वहीं फैंग युआन एक डेविल की तरह जोर जोर से हंसने लगता है और मन ही मन कहता है, अगर ये चिंक्यू Cicada की कल्टीवेशन काम करती है तो मैं अपने पास्ट लाइफ में फिर से डीमन पाथ पर चलूंगा। फिर वो अपने Cicada का यूज करता है जिससे उसकी बॉडी वहीं पर फट जाती है और एक जोरदार धमाका होता है। फिर सामने दिखाया जाता है जहां पर एक बड़ा सा गड्ढा हो गया होता है और फैंग युआन की बॉडी पूरी तरीके से खत्म हो गई होती है। वहीं पर एक बंदा होता है जो कहता है, अगर चिंक्यू Cicada के बारे में वो ह्यूमर से झूठ नहीं है तो वो डीमन फिर से इस दुनिया को तबाह करने के लिए वापस आएगा। फिर सीन शिफ्ट होता है और 500 साल पहले गुयू माउंटेन का दिखाया जाता है जहां पर क्लैन एल्डर गुयू बो अपने क्लैन मेंबर्स के साथ प्रे कर रहे होते हैं और वो अपने एंसेस्टर से कहते हैं, हमारे यंगेस्ट टैलेंट के ऊपर अपनी ब्लेसिंग्स को बरसाइए। जिसके बाद वो सभी बात करने लगते हैं। उनमें से एक एल्डर कहता है, समय बहुत जल्दी बीतता है, देखो कल फिर से हमारी वार्षिक अवेकिंग सेरेमनी है। पिछले कई सालों में बाई और जोंग विलेज में दोनों में कई जीनियस टैलेंट निकले हैं। जिस पर दूसरा एल्डर कहता है, फिर भी हमारे गू क्लैन में पिछले तीन सालों में कोई भी जीनियस नहीं निकला है और उस बाई विलेज की बाई निमिंग उसके एप्टीट्यूड्स बहुत डरावने हैं। केवल दो साल की छोटी सी उम्र में ही वो रैंक थ्री की गू मास्टर बन गई। ये इस यंगर जनरेशन की आउटस्टैंडिंग न्यू ब्लड है, यहाँ तक कि उससे ओल्डर जनरेशन के भी लोग डरते हैं। फिर दूसरा एल्डर हमारे हीरो के बारे में बात करता है और कहता है, इस साल हमारा वो नया मेहमान भी बुरा नहीं है और ऐसा भी नहीं है कि उससे हमें उम्मीदें नहीं है। मैं उसके बारे में कैसे बताऊं, मैंने ह्यूमर से सुने हैं कि हमारे क्लैन में एक नया जीनियस अपीयर हुआ है। वो तीन महीने में बोलने और चार साल में चलने लगा था और पाँच साल की एज में उसने पोएट्री सीखी।
वो एक ग्रेट एम्बिशन है, यानी महत्वाकांक्षी, जिसे आगे बढ़ने की इच्छा हो। पहला एल्डर कहता है, हाँ मैंने उसकी कविताएं पहले ही सुन रखी हैं। फिर वो एक एक करके उसकी कविताओं के नाम बताने लगते हैं, a toast of wine, song of plum और द रेड सिटी। वो एक जीनियस है। आमतौर पर इस तरह के जीनियस में एक अच्छा एप्टीट्यूड होता है, लेकिन ये अफसोस की बात है कि उसके माता पिता की अभी जल्द ही डेथ हो चुकी है। अभी वो अपने अंकल और आंटी के साथ रहता है। अगर उसके अंकल ने उसकी देखभाल अच्छे से की तो वो जरूर ही फ्यूचर में एक ग्रेट वेपन बनेगा। जिसे सुनकर क्लैन एल्डर मन ही मन कहते हैं, वो पक्का फांगजी फैमिली के जीनियस फैंग युआन की बात कर रहे होंगे। वो बच्चा बहुत ब्राइट है, अगर वो बच्चा अपना पोटेंशियल ग्रेट ए दिखाता है तो वो हमारे क्लैन का बैनर बन जाएगा। फिर वो क्लैन एल्डर बुयू उन सभी से कहते हैं, कल की अवेकिंग सेरेमनी की तैयारी करने के लिए तुम सभी को अब आराम करना चाहिए। और वो एल्डर उन सभी से कहते हैं, और अब मैं तुम सबसे खुलकर बात करने वाला हूँ, तुम इसे अपने हिसाब से कम्पीट कर सकते हो, लेकिन ध्यान रहे कि वो फेयर तरीका होना चाहिए। तुम लोग ऐसा कुछ भी नहीं करोगे जिससे हमारी क्लैन की एकता पर कोई नुकसान हो। आप सभी लोग इसे ध्यान रखना। ये सुनकर वहाँ खड़े सभी लोग एक दूसरे को देखने लगते हैं और फिर क्लैन एल्डर से कहते हैं, ऐसा करने की हमारी हिम्मत नहीं है। फिर वो सभी लोग वहाँ से चले जाते हैं और क्लैन एल्डर खिड़की के पास आके बाहर बारिश को देखने लगते हैं और हंसते हुए कहते हैं, लगता है कि आज हेवन भी आराम नहीं करना चाहता, वो हमारे क्लैन की एक नई उम्मीद है। और उसी जोरदार बारिश के साथ हमें फैंग युआन को दिखाया जाता है, जो अपने आप को देखते हुए जोर जोर से हंस रहा होता है और खिड़की के पास आके चिल्लाते हुए कहता है, ये तो गुयू माउंटेन है, मैं 500 साल पहले वापस आ गया। मतलब उस चिंक्यू Cicada ने सच में काम किया। वो कहता है, मैंने लंबे समय तक अपने चिंक्यू Cicada की कल्टीवेशन नहीं की है, तो मुझे नहीं लगता कि अब ये पहले से काम कर रहा होगा। फिर वो उन सभी की बात करता है जो उसे मारना चाहते थे और कहता है, वो सभी मुझे क्लिफ के किनारे खड़ा करके मुझे मजबूर करना चाहते थे, लेकिन अच्छी कोशिश थी। इस दुनिया में मौत ही अंत नहीं होती, जब तक कि मैं बढ़ना चाहता हूँ तब तक हमेशा मेरे सामने एक रास्ता होगा। हालांकि अब मुझे सब कुछ फिर से स्टार्ट करना होगा। फिर वो अपनी पोएम कहता है, जिसका मतलब होता है तुम शुरुआत करो, सामने जो कुछ भी आए उसे अपने रास्ते से हटा दो। पोएम की लास्ट लाइन है, चाहे कितनी भी मुश्किल क्यों ना हो, चाहे वो कितना ही खतरनाक क्यों ना हो। फिर वो आगे कहता है, मैं फिर से इविल के पाथ पर चलूंगा, मुझे मरने का कोई गम नहीं है। फिर हमें दिखाया जाता है कि फैंग युआन अपनी फ्यूचर लाइफ से पास्ट लाइफ में कैसे आया है। लेजेंड्स का कहना है कि इस दुनिया के फ्लो पर टाइम रिवर का राज है, लेकिन Cicada की पावर का यूज करके आप अपनी लाइफ में वापस आ सकते हैं। फैंग युआन कहता है, लेकिन कोई नहीं जानता कि ये रिबर्थ वाला ह्यूमर सही है या नहीं। ये टाइम रिवर क्या है? मौत के डर से ये डीमन कभी नहीं पछताएगा। अपनी पास्ट लाइफ में वापस आते हुए वो एक एक करके अपनी सभी यादों में जाता है, जहाँ पर उसके पेरेंट्स की डेथ हो गई होती है। वहाँ खड़े लोग कहते हैं, इतने छोटे छोटे बच्चे केवल तीन साल की उम्र में ही इनके पेरेंट्स चल बसे, लेकिन अच्छी बात तो ये है कि उनके अंकल और आंटी ने इन्हें अडॉप्ट कर लिया है। फैंग युआन कहता है, तो ये है टाइम ऑफ रिवर में मेरी छोटी सी यादें। फिर उन दोनों के अंकल आंटी उसके पास आते हैं और उससे कहते हैं, इतना दुखी मत हो, उन्होंने हमारी क्लैन की ग्लोरी के लिए अपनी जान दे दी, ये हमारे लिए प्राइड की बात है। अब से आपके अंकल और आंटी आपकी नई फैमिली है। ये कहकर वो दोनों शैतानी हंसी हंसने लगते हैं। फिर घर का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर उसका अंकल उसके छोटे भाई को मार रहा होता है और उसे चिल्लाते हुए कहता है, तुम्हें लोगों से खाना चुराने को किसने कहा था? क्या तुम फिर से एक चोरी करोगे? उसका छोटा भाई यानी फैंग जोंग कहता है, अंकल मैं ऐसा दोबारा नहीं करूंगा, मेरी बात मानिए, मैं ऐसा दोबारा नहीं करूंगा, बिग ब्रदर प्लीज मेरी मदद कीजिए। ये सुनकर फैंग युआन अपनी आंटी से कहता है, आंटी अंकल को रोकिए, लिटिल ब्रदर को अपनी गलती पता चल गई है। लेकिन उसकी आंटी बस शैतानी हंसी हंसे जा रही होती है। जिसके बाद फैंग जोंग दर्द में कमरे में लेटा होता है और दूसरी तरफ फैंग युआन बैठा होता है जो गुस्से में कहता है, बहुत ज्यादा हो रहा है, क्या फैमिली ऐसी होती है? वो हमारे साथ कुत्तों जैसा पेश आते हैं, ये अच्छा नहीं है। अगर मैं चाहता हूँ कि वो हमें अच्छी तरीके से ट्रीट करें तो मुझे कुछ अलग करना होगा, मुझे उन्हें एक लाइट दिखानी होगी। ऐसा लगता है कि मुझे अपनी दुनिया के बारे में जो नॉलेज है मैं उसे यूज कर सकता हूँ। ये सुनकर वो फ्यूचर वाला फैंग युआन हैरान हो जाता है और कहता है, ये दुनिया, इसका क्या मतलब है? फिर वो अपनी पोएम सबको सुनाता है जिसे सभी लोग उसे जीनियस मानने लगे। लेकिन उस पोएम में फ्यूचर वाले फैंग युआन को कुछ गलत लगता है। फिर फैंग युआन पीछे मुड़कर देखता है जहाँ पर उसके अंकल आंटी उससे कह रहे होते हैं, यंग मास्टर फैंग युआन, और उसके अंकल आंटी उससे प्यार से बात कर रहे होते हैं क्योंकि अब सब उसे जीनियस कह रहे होते हैं जो इनकी फैमिली को राइज करवाएगा। आंटी कहती हैं, हाय मेरा प्रीसियस बेटा, क्या तुम फिर से पोएम लिखने गए थे? आपको फिर से भूख लग गई होगी है ना? अंकल आंटी आपके लिए खुद रेड पॉर्क बनाएंगे। फिर उसके अंकल उससे कहते हैं, हमारी फैमिली का जीनियस फैंग युआन, शायद तुम अवेकनिंग में फर्स्ट क्लास का एप्टीट्यूड दिखाओ, अगर ऐसा सच में होता है तो आगे जाकर तुम्हारा फ्यूचर ब्राइट होगा। वहीं पर उसका छोटा भाई खड़ा होता है जिसे देखकर फैंग युआन कहता है, मैंने ये पोएम नहीं लिखी थी, बस मैंने कुछ ऐसे पोएम को पढ़ा जिन्हें लोग अभी भूल चुके हैं, जो कि मैंने अपने कुछ टैलेंट को सभी को दिखाया, जिससे मेरे छोटे भाई को मुझसे कुछ जलन महसूस हुई। पता नहीं मैं अपने शांत चेहरे के पीछे क्या छुपा रहा हूँ, माफ करना मेरे छोटे भाई, मैं सिर्फ अपने चेहरे पर यही शांत उदासी वाला भाव दिखा सकता हूँ। मैं अपने सीक्रेट को प्रोटेक्ट करने के लिए दूसरी दुनिया से आया हूँ। ये सुनकर वो फ्यूचर का फैंग युआन कहता है, मुझे याद आ गया, मैं ह्यूमन वर्ल्ड में एक नॉर्मल स्कॉलर था और लकली मैं इस दुनिया में आ गया। यहाँ के 300 साल तक मैंने कष्ट सहा और 200 साल तक दुनिया भर में भटकना। ये 500 साल बहुत लंबा समय था और छोटा भी। मैं इस दुनिया में क्यों आया हूँ मैं ये याद नहीं रख पाया। और इन लोगों का जीनियस से मतलब एक बुद्धिमान और एक मिच्योर सोल का है। मैंने सिर्फ कुछ एसेंट कविताएं सुनाई हैं जो ये सभी भूल चुके हैं। सही मायने में बस फर्स्ट क्लास वालों को ही जीनियस कहा जा सकता है। जिसके बाद फैंग युआन अपनी पास्ट लाइफ की बॉडी में आ जाता है और अब प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है जहां पर फैंग युआन कहता है, लेजेंड्स ने जो भी बोला वो तो सही था, लेकिन बस मैंने अपने चिंकेऊ Cicada को खो दिया है। इतना अच्छा गु मेरे साथ वापस रिबॉर्न नहीं हुआ, लेकिन कोई बात नहीं है, अगर मैं अपनी पास्ट लाइफ में इसे कल्टीवेट कर सकता हूँ तो मैं इसे अपनी इस लाइफ में भी कल्टीवेट कर सकता हूँ। मैंने अपनी पास्ट लाइफ की मेमोरीज को बरकरार रखा है जिससे मैं वापस अपनी पीक पर जा सकता हूँ। अब मेरा फ्यूचर और भी ग्रेट होने वाला है। तभी पीछे से उसका भाई फैंग जोंग आ जाता है जो उससे कहता है, बिग ब्रदर आप इतनी ठंडी रात में बारिश में इतनी खिड़की पर क्यों खड़े हैं? और साथ ही वो काफी डरा हुआ होता है जिसे देखकर फैंग युआन कहता है, ओह तो ये तुम हो फैंग जोंग, क्या तुम्हें किसी चीज की जरूरत है? फैंग जोंग कहता है, नहीं, बस मैंने बारिश की आवाज सुनी तो मुझे लगा कि आपने खिड़कियां ढंग से नहीं बंद की हैं और मुझे लगा कि मुझे इसे बंद कर देना चाहिए। साथ ही वो खिड़की को बंद करने के लिए अपने हाथ आगे बढ़ाता है और आगे कहता है, कल अवेकिंग सेरेमनी है और मैं नहीं चाहता कि ब्रदर ठीक इससे पहले बीमार हो जाएं। आप हमारे विलेज की उम्मीद हैं, सभी की नजरों में आप जीनियस हैं, अगर इसकी वजह से कल आपके टेस्ट पर असर पड़ता है तो वो कुछ आगे कहता, इससे पहले फैंगयुआन उससे कहता है यहाँ से चले जाओ। ये सुनकर फैंगजोंग डर जाता है और उससे कहता है तो ठीक है हम कल मिलते हैं। ये कहकर वो वहाँ से चला जाता है और फैंगयुआन बेड पर लेट कर कहता है काहे का जीनियस, मैं तो थर्ड क्लास टैलेंट हूँ, असली जीनियस तो तुम हो फैंगजोंग। और यहीं पर यह एपिसोड समाप्त हो जाता है।